जलगाम जिले के रावेर तैसील में नई पंतोडी से पुरानी पंतोडी सड़क की मरमत का काम जारी है और यहां दस से बारा वर्ष की आईउ के आदिवासियों के बच्चे बाल मजदूर बनकर असकाम पर काम कर रहे हैं जलगाम जिले में नाबवार ठेकेदार बिये नगरवाल को क्या इस बात का पता नहीं इन बच्चों को बाल मजदूर के रूप में काम पर नहीं रखा जाना चाहिए ऐसा सवाल भी नागरिकों में उठाय जा रहा है इस काम पर मौझू सुपरवाईजर द्वारा इन बाल मजदूरों से काम करवाय जा रहा है समन में देखा जा रहा है कि सारवजनिक निर्मान विभाग के इंजिनियर भी बिना सीधे काम की निगदानी के वरिष रधिकारियों को जूटा स्पोर्ट वेरिफिकेशन भेशते हैं बाल श्रम को लेकर भले ही केंद्र सरकार ने सक्त आदेश दिये हो लेकिन सरकारी काम पर ही सरकारी बाबों की देखरेक में बाल श्रम करवाय जा रहा है और साथ में यह भी चौकाने वाली बात है की कामकाजी बच्चे आदिवासी हैं इस ठेकिदार के साथ साथ अधिकारियों के खिलाफ भी कारलवाई की जाए कि यह बाल मजदूरों को अब काम पर ना लगवाए